हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज है रविवार और साप्ताहिक का इस भाग में आज हम अगस्त 30 से लेके सितंबर 5 तक, यानी कि पिछले रविवार से लेके इस शनिवार तक के सबसे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट Current Affairs है उसको एमसीक्यू फॉर्मेट में डिस्कस करेंगे और यहाँ पे उसके साथ काफी उसके डिटेल्स भी होंगे। तो देखिए यहाँ पे पूरे हफ्ते का जो Current Affairs आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको डिस्कस किए जाएँगे। तो हर प्रश्न यहाँ पे इक्वली इंपॉर्टेंट होंगे, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। और अभी तक के साप्ताहिक के जितने भी वीडियोस हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, सारे के सारे वीडियोस को प्लेलिस्ट बना के मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहाँ से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो का जो पीडीएफ है आपको हमारे वेबसाइट में आज शाम तक मिल जाएगी। वेबसाइट का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ने कौन से ऑर्गेनाइजेशन के साथ पार्टनरशिप करके सस्टेनेबल फाइनेंस कोलैबोरेटिव को लॉन्च किया है? तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स देखिए ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आती है। तो यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ने United Nations Development Programme India के साथ यहाँ पे कोलैबोरेटिव करके जो सस्टेनेबल फाइनेंस कोलैबोरेटिव इसको लॉन्च किया है। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि जो ग्रीन फाइनेंस जो है उसको लॉन्च करना, ताकि जो भी लीडिंग एक्सपर्ट है या फिर ऑर्गेनाइजेशन है उनको साथ में लाया जा सके। यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के अलग-अलग ऑफिसेस है भारत में, या फिर जो हेडक्वार्टर है इसका, इसका हेडक्वार्टर जो है न्यूयॉर्क में है। इनमें से किन्होंने नेक्स्ट जनरेशन स्टार्टअप कॉन्टेस्ट इसकी अनावरण की, इसको लॉन्च किया, जिसका नाम है चुनौती। तो चुनौती इसको जो है लॉन्च किया गया रविशंकर प्रसाद के द्वारा। तो रविशंकर प्रसाद जो है union ministry minister for electronics and information technology है। तो यहाँ पे जो भी स्टार्टअप्स और, अ, जो भी, अ, टीयर टू सिटीज के जो भी स्टार्टअप्स है उनको यहाँ पे प्रोत्साहन दिए जाएँगे। और, अ, देखिए यहाँ पे जो भी सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स है ये भी लाए जाएँगे काफी सारे यहाँ पे। तो यहाँ पे एक प्लानिंग किया गया है कि नेक्स्ट तीन सालों में तीन सौ ऐसे जो उभरते हुए स्टार्टअप्स को यहाँ पे चुना जाएगा, जिसके लिए टोटल पचानवे करोड़ इन्वेस्ट किए जाएँगे। तो चुनौती इसका लॉन्चिंग किया रविशंकर प्रसाद ने।
कौन से राज्य ने भारत का पहला international women trade centre launch किया? तो यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के हिसाब से जो यूनाइटेड नेशंस के महिलाओं की पार्टिसिपेशन भी होनी चाहिए तो इंटरनेशनल वुमेन ट्रेड सेंटर इसको लॉन्च किया गया केरला के द्वारा। तो इसको ऑर्गेनाइज किया गया federation of Indian chambers of commerce and industry के द्वारा। और रिसेंटली जो लक्षद्वीप के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, उन्होंने project barn owls barn owls जो है उसको जो है इंप्लीमेंट किया बार्न आउल्स को जो लक्षद्वीप के जो यूनियन टेरिटरी के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, केरला के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ हेल्प करके। और उत्तर प्रदेश के गवर्नमेंट ने मेजर ध्यानचंद विजयपथ योजना लॉन्च की। उत्तर प्रदेश मेजर ध्यानचंद विजयपथ योजना, क्योंकि आप जानते हैं ध्यानचंद जो है उनके नाम पे नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है। तो इसमें बोला गया है कि उत्तर प्रदेश के जो भी इंटरनेशनल प्लेयर्स ऐसे टोटल 19 इंटरनेशनल प्लेयर जो है उनको जो है घरों तक रोड कनेक्टिविटी दिया जाएगा। तो मेजर ध्यानचंद विजयपथ योजना ये उत्तर प्रदेश में किया गया। भारत ने फोर्थ ट्रांस जो है पाँच मिलियन यूएस डॉलर के लिए कौन से कंट्री को यहाँ पे ग्रांट किया है ताकि बॉर्डर एरिया को डेवलप किया जा सके। तो ये जो भारत ने ग्रांट दिया है म्यांमार को, तो यहाँ पे भारत जो है, भारत के जो एम्बेसडर है म्यांमार के लिए जो है सौरभ कुमार, तो उन्होंने एक चेक जो है हैंड ओवर किया जो मिनिस्टर ऑफ बॉर्डर अफेयर जो है म्यांमार का। और भारत जो है 1600 किलोमीटर लगभग जो है म्यांमार के साथ जो बॉर्डर शेयर करती है। काफी सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो है म्यांमार के साथ अपने बॉर्डर शेयर करते हैं यहाँ पे। और रिसेंटली भारत ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो रिजोल्यूशन है उसको को स्पॉन्सर किया इंडोनेशिया के साथ। तो ये जो है फिफ्थ लार्जेस्ट ट्रूप कंट्रीब्यूटर है United Nations peace keeping operators के हिसाब से। और मई 2020 में भारत की जो सुमन गवानी है उनको United Nations military general advocate award भी मिला था। तो यूनाइटेड नेशंस पीस कीपिंग के जो साउथ सुडान में जो है जो है इसकी जो काम चले तो इनके लिए भी जो है सुमन गवानी को ये अवार्ड मिला था। कौन सा एडिशन जो इंडिया और सिंगापुर के डिफेंस पॉलिसी डायलॉग रिसेंटली आयोजित की गई थी? तो ये एडिशन है फोर्टीन्थ एडिशन। तो यहाँ पे इंडिया और सिंगापुर यहाँ पे जो है अपने डिफेंस टाइज जो है इसके बारे में एक बात की, तो वर्चुअली इसको आयोजित किया गया। तो इसमें जो है भारत के जो डिफेंस सेक्रेटरी यानी कि जो प्रतिरक्षा सचिव है डॉक्टर अजय कुमार मौजूद थे। और रिसेंटली जो पीयूष गोयल है यूनियन मिनिस्टर, तो उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया eight East Asia summit economic ministers meeting में। तो यहाँ पे देखिए जो East Asia summit economic ministers meeting, तो यहाँ पे आसियान कंट्रीज के जो भी 10 मेंबर्स हैं, ये 10 कंट्रीज के अलावा यहाँ पे Bharat, China, Australia, Japan, South Korea और न्यूजीलैंड की मिनिस्टर्स भी मौजूद है। तो ये सब जो है वर्चुअली आयोजित किया गया था। कौन सी कंट्री ब्रिक्स गेम 2021 को होस्ट करेगी? तो union minister for youth affairs Kiren Rijiju ने इसके बारे में बोला है कि ब्रिक्स गेम 2021 जो है इंडिया होस्ट कर सकते हैं। तो ब्रिक्स मतलब जो पाँच कंट्री है, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। तो ये ब्रिक्स गेम जो आयोजित की जाएगी, ये फोर्थ एडिशन जो खेलो इंडिया गेम्स होगी उसके साथ ही यहाँ पे आयोजित करने की बात हो रही है यहाँ पे। तो हरियाणा जो है 2021 में जो fourth edition of Khelo India youth game इसको आयोजित करेगी। 2020 का जो आयोजित किया गया था Khelo India youth games Guwahati Assam में किया गया था। और जो ब्रिक्स के अलग-अलग कंट्रीज हैं उनके अलग-अलग चेयरमैन बनते हैं यहाँ पे। तो 2020 में ब्रिक्स के जो चेयरमैन है ये है रशिया। तो ये जो ब्रिक्स गेम 2021 का होस्ट करेगी इंडिया। कौन से सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स ने पेंशनर्स कॉर्नर एक ऐप लॉन्च किया है? तो पेंशनर्स कॉर्नर ये ऐप लॉन्च किया है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी कि सीआईएसएफ। तो यहाँ पे जो भी पेंशनर्स हैं उनके लिए यहाँ पे टच में रहने के लिए ये ऐप शुरू की गई है। सीआईएसएफ के जो डायरेक्टर जनरल है राजेश रंजन, बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल है राकेश अस्थाना, सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल है एपी महेश्वरी और आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल है Surjit Singh Deswal. Six edition of international military technical forum army 2020 ये कौन से शहर में आयोजित हुआ था? तो आर्मी 2020 ये आयोजित हुआ था मॉस्को, रशिया में। तो ये जो है अगस्त 23 से लेकर अगस्त 29 तक ये आयोजित की गई थी 2020 का। और इसको जो ऑर्गेनाइज किया गया था रशिया के जो डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा, और इसमें भारत का एक पेविलियन भी जो है ये इनोग्रेट किया गया था जो भारत के secretary of defence production Raj Kumar के द्वारा। भारत से रशिया के लिए जो राष्ट्रदूत यानी कि एम्बेसडर है उनका नाम है डी बाला वेंकटेश वर्मा। और रिसेंटली भारत ने रशिया में आयोजित होने वाली जो कबकस जो एक मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज है 2020, तो वहाँ से भी अपना नाम वापस ले लिया था, क्योंकि काफी सारे कंट्री जैसे कि पाकिस्तान, चाइना, ईरान, ऐसे काफी सारी कंट्रीज वहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो भारत ने यहाँ पे लॉजिस्टिक के बारे में यहाँ पे मेंशन करके कवकास 2020 से भी अपना नाम वापस ले लिया था।
कौन से एयरपोर्ट को twenty first national award for excellence in energy and management में दो अवार्ड मिला है, एक है नेशनल एनर्जी लीडर और एक्सीलेंट एनर्जी एफिशिएंट यूनिट, ये दो अवार्ड मिला है। तो ये एयरपोर्ट है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो इसको ऑर्गेनाइज किया गया था कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री और गोदरेज ग्रीन बिजनेस सेंटर के द्वारा। तो दो अवार्ड राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो हैदराबाद में है इसको मिला था। और राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड जो वाइजग में है, एक स्टील प्लांट है, इसको भी एक्सीलेंस एनर्जी अवार्ड भी मिला था। और recently Reliance retail ventures limited को फ्यूचर ग्रुप के ओर से एक्वायर करने के लिए 24,730 करोड़ में यहाँ पे अप्रूवल मिल गया है। अब रिलायंस रिटेल वेंचर्स लिमिटेड जो है फ्यूचर ग्रुप को 24,713 करोड़ में एक्वायर कर लेगी। यूएई के फूड इंडस्ट्री और भारत के फार्मर्स के बीच में एक ब्रिज बनाने के लिए ई मार्केट प्लेटफॉर्म जो है इसको लॉन्च किया गया, जिसका नाम क्या है? तो देखिए भारत के जो भी यहाँ पे किसान है वो अपनी फसल पैदा करते हैं, वो अभी सीधा यूएई में जो है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जो है ये खरीद लेगी, इमीडिएट यहाँ पे बेचा जाएगा। तो उसके लिए एक ऑनलाइन जो मार्केट प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है एग्रीओटा। एग्रीओटा तो इसको लॉन्च किया गया new technology driven agri commodity के हिसाब से, और इसको जो है लॉन्च किया गया दुबई मल्टी कमोडिटीज सेंटर के द्वारा। तो यूएई और इंडिया के बीच में एग्रीओटा। बेल्जियन ग्रांड प्रिक्स 2020 किन्होंने जीता? तो ऑब्वियसली ये काफी सारे जीतते रहते हैं, लुइस हैमिल्टन। तो लुइस हैमिल्टन जो फॉर्मूला वन चैंपियन है, मर्सिडीज के ओर से खेलते हैं, आप देख सकते हैं उनके कैप में मर्सिडीज का लोगो भी है यहाँ पे। तो ये उनका फिफ्थ बेल्जियन ग्रांड प्रिक्स है और अभी तक ये आ, सबसे ज्यादा जीत चुके हैं, माइकल शूमाकर छह बार जीत चुके हैं। और स्पोर्ट्स से रिलेटेड और एक न्यूज है कि रशिया और इंडिया ने इंडिया को जो है जॉइंट विनर्स डिक्लेयर किया गया 2020 का जो ऑनलाइन इंटरनेशनल चेस फेडरेशन जो चेस ओलंपियाड में रशिया और इंडिया को जॉइंट विनर्स डिक्लेयर किया गया। कौन सी मिनिस्ट्री ने recently rules of transaction of business Jammu and Kashmir union territory के लिए रिसेंटली नोटिफाई किए हैं? तो रिसेंटली इसको जम्मू एंड कश्मीर के जो transaction of business Jammu and Kashmir के कुछ रूल्स यहाँ पे मेंशन किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। तो यहाँ पे देखिए Jammu and Kashmir reorganisation act 2019 के जो सेक्शन 55 के हिसाब से यहाँ पे इसको मेंशन किया गया था। तो इसमें जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है जम्मू एंड कश्मीर को ज्यादा पावर दिया है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के द्वारा। तो यहाँ पे अगर कुछ लेफ्टिनेंट गवर्नर और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स उनके बीच में कुछ विवाद होगा और एक महीने तक अगर उसका कुछ हल नहीं चल पाया तो लेफ्टिनेंट गवर्नर की जो यहाँ पे डिसीजन है उसको माना जाएगा। और काफी सारे यहाँ पे इसको जो लेफ्टिनेंट गवर्नर की प्रेसिडेंट की जो है जो अप्रूवल बहुत जरूरी होगी। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर को यहाँ पे ज्यादा रोल्स रखे गए हैं। और जम्मू एंड कश्मीर के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं मनोज सिन्हा।
और रिसेंटली यूनियन कैबिनेट जो है इन्होंने Jammu and Kashmir language bill 2020 को भी अप्रूव कर दिया है, जिसके बारे में भी हम बात करेंगे। कौन सी कंट्री ने trilateral supply chain resilience initiative Indo Pacific region में लॉन्च करने का फैसला किया है? तो trilateral supply chain resilience initiative इसको लॉन्च करेगी इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान, तीन कंट्री है यहाँ पे। तो ये इनिशिएटिव के बारे में एक्चुअली जापान ने प्रपोज किया था ताकि इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना की डोमिनेंस या चाइना की डिपेंडेंसी को कम किया जा सके। तो ये तीन देश जो है इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान है, ये अपने बीच में एक रेजिलिएंट सप्लाई चेन यहाँ पे गठन करेगी जिसमें फ्री, ट्रांसपेरेंट और ट्रेड इन्वेस्टमेंट इस रीजन में गठन किया जाएगा इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच में। तो यहाँ पे इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान के जो मिनिस्टर्स ने वर्चुअली इसके बारे में बात की और इंडिया को रिप्रेजेंट किया था पीयूष गोयल ने। कौन सी कंट्री डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनीस की एक ब्रॉन्ज स्टेचू अपने देश में उसको अनावरण करेगी? तो डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनीस जो थे ये महाराष्ट्र से थे, जिसको इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 1938 में जो है चाइना भेजा था। बिकॉज उस टाइम में जो वर्ल्ड वॉर टू चल रही थी तो उसमें चाइना में काफी लोग यहाँ पे जो है जख्मी हुए थे, तो उनकी ट्रीटमेंट के लिए इन, एक इनके साथ एक पाँच मेंबर की टीम को भेजा था, तो काफी उन्होंने वहाँ पे सेवा की थी और इनके ही स्मरण पे चाइना उनका एक ब्रॉन्ज स्टेचू जो है अनावरण करने वाले है। तो इसका सही उत्तर है चाइना। तो यहाँ पे उन्होंने जो है 1942 में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना को भी ज्वाइन किया और उसके बाद उसकी उनकी जो है वहाँ पे एट द एज ऑफ 32 मौत भी हो गई थी, काफी कम आयु में उनकी डेथ भी हो गई थी, डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनीस। इनमें से किन्होंने चवनी कोविड योद्धा संरक्षण योजना इसको लॉन्च किया है? तो ये चवनी कोविड ये जो है एक group of life insurance scheme है जिसको लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के साथ जो इसको स्टार्ट किया जाएगा। तो इसमें दस हजार से भी ज्यादा जो एम्प्लॉयर्स वर्क करते हैं मिलिट्री कैंटोनमेंट ऑफ इंडिया, उनके लाइफ इंश्योरेंस के लिए स्टार्ट किया गया है, जिसको लॉन्च किया गया है भारत के प्रतिरक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक प्लान कर रही है 650 मिलियन यूरो कौन से फर्स्ट मेट्रो लाइन को अनावरण करने के लिए। तो ये मेट्रो लाइन जो है उत्तर प्रदेश का पहला होगी यहाँ पे कानपुर मेट्रो लाइन, पहला यहाँ पे जो मेट्रो लाइन होगी जिसकी टोटल लेंथ होगी 32.4 किलोमीटर, अर्बन रेल लाइन होगी इसमें टोटल 18 एलिवेटेड और 20 जो है अंडरग्राउंड स्टेशन होगी। तो इसको इन्वेस्ट करेगी 650 मिलियन यूरो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट। और दूसरा जो रेल प्रोजेक्ट है लखनऊ रेल प्रोजेक्ट जो है इसको भी यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक इन्वेस्ट करेगी इसमें 450 मिलियन यूरो। याद रखिए ये डॉलर नहीं है यूरो है यहाँ पे।
इंडिया के जीडीपी कॉन्ट्रैक्शन जो पहले क्वार्टर जो फाइनेंशियल ईयर 21 में कितना हुआ था? तो यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर जैसे कि आपको पता है फ़र्स्ट अप्रैल से शुरू होती है तो यहाँ पे 2020-21 का जो फाइनेंशियल ईयर में पहला क्वार्टर जो अप्रैल से लेके जून तक यहाँ पे कैलकुलेट किया जाता है। तो हर क्वार्टर का यहाँ पे कंपैरिजन पिछले क्वार्टर के साथ किया जाता है, यानी कि Q1 जो है अप्रैल से लेकर जून तक इसका जो कंपैरिजन पिछले फाइनेंशियल ईयर के Q1 के साथ किया जाता है। तो इसमें इंडिया का जीडीपी कंट्रैक्शन लगभग 23.9 परसेंट हुआ था, यानी कि 23.9 परसेंट कम हो गई थी। तो इसका सही उत्तर है 23.9 परसेंट। तो देखिए ये 23.9 परसेंट इतना एक क्वार्टर में जो कम है पिछले 40 सालों में सबसे कम हुई है। और जीडीपी के बारे में एक चीज याद रखिएगा, जीडीपी का कैलकुलेट कैसे किया जाता है, तो इसमें जो प्राइवेट कंजम्पशन होती है उसको देखा जाता है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट देखा जाता है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को देखा जाता है और फिर यहाँ पे जो नेट एक्सपोर्ट इसको देखा जाता है। तो यहाँ पे प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, प्राइवेट कंजम्पशन और private investment because of lockdown के वजह से बहुत ही ज्यादा कम हो गई, लेकिन गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट और जो नेट एक्सपोर्ट यहाँ पे काफी बढ़ गई थी, क्योंकि यहाँ पे इंपोर्ट बहुत ही कम किया था गवर्नमेंट ने और गवर्नमेंट जो इन्वेस्टमेंट है 16 परसेंट तक बढ़ गई थी, लेकिन बिकॉज प्राइवेट यहाँ पे कंजम्पशन और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कम हो गई थी तो इसका नतीजा ओवरऑल जीडीपी पे 23.9 परसेंट तक पड़ गया था यहाँ पे। और अगर देखेंगे यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर जो 1920 का जो चौथा क्वार्टर है उसमें भी जीडीपी जो है बहुत ही स्लो पेस में 3.2 परसेंट के हिसाब से बढ़ रही थी, काफी ग्रोथ जो है कम हो गई थी ऑलरेडी। और अगर बात करेंगे यहाँ पे ग्रॉस वैल्यू एडेड, तो ग्रॉस वैल्यू एडेड भी 22.6 परसेंट तक जो है ये गिर गई है रिसेंटली इस फाइनेंशियल क्वार्टर जो है वन में 2021 का। और रिसेंटली प्रमोद चंद्र जो चेयरमैन है central board of direct taxes, उनको सिक्स मंथ्स का एक्सटेंशन भी मिला है। कौन से इंस्टीट्यूट ने दुनिया का लार्जेस्ट सोलर ट्री जो है दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में डेवलप किया है? तो ये सोलर ट्री आप देख सकते हैं, एक सोलर पैनल लगे हुए होते हैं, इसको देखने में ट्री जैसी होती है। दुनिया का सबसे बड़ा सोलर ट्री जो है इसको डेवलप किया है central mechanical engineering research institute ने। तो central mechanical engineering research institute ये जो है council of scientific and industrial research यानी कि सीएसआर के अंदर यहाँ पे काम करती है और इसमें अलग-अलग फीचर्स एनेबल्ड है, इसमें अलग-अलग चेंजेस किए जा सकते हैं। और इसको जो एक्चुअली अनावरण किया गया था राजकुमार सिंह जो है power of new renewable energy, तो उन्होंने recently pan India green term award market भी इसका अनावरण किया था। इंडियन रेलवेज ने एक रिमोट कंट्रोल मेडिकल ट्रॉली जो है डेवलप किया है, उसका नाम क्या है? तो मेडिकल ट्रॉली आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी कोविड पेशेंट है उन लोग को आ, कुछ दवाई हो, यहाँ पे मेडिसिन हो, यहाँ पे खाने पीने की चीजें हो, डॉक्टर्स यहाँ पे स्टाफ नहीं लेके जा सकते। तो एक ऐसा रोबोट यहाँ पे डेवलप किया है जो रिमोट कंट्रोल से चलती है और इसका नाम है मैडबॉट। तो ऐसे काफी सारे रोबोट्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं जिसमें रोबोट जो है पेशेंट्स की देखभाल करते हैं। तो उसको भी आपको याद रखनी चाहिए। एक लिस्ट बना लीजिए कौन सी संस्था ने क्या किया है और उसको लगातार कभी-कभी देखते रहिएगा। Fifty first edition of international film festival कौन से स्टेट आयोजित करेगी? तो fifty first international film festival ये आयोजित करेगी गोवा। और ये जो स्टार्ट होगी 20 से लेके 28 नवंबर तक 2020 का। तो देखिए इसमें वर्चुअल वर्चुअल स्क्रीनिंग भी होगी और यहाँ पे ऑन साइट स्क्रीनिंग भी होगी, तो हाइब्रिड स्क्रीनिंग होगी यहाँ पे। और मध्य प्रदेश के स्टेट गवर्नमेंट ने एक क्लीनलीनेस कैंपेन भी शुरू किया है जिसका नाम है गंदगी भारत छोड़ो। तो गंदगी भारत छोड़ो इसको इंट्रोड्यूस किया है मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट ने। और मध्य प्रदेश के नए गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। कौन सी कंट्री ने कैलाश मानसरोवर पर एक मिसाइल साइट जो है कंस्ट्रक्ट किया है? तो कैलाश मानसरोवर आप जैसे कि जानते हैं, यहाँ पे कैलाश मानसरोवर जो कैलाश माउंट कैलाश के पास में है, तो यहाँ पे एक लेक है यहाँ पे। तो चाइना जो है यहाँ पे air surface to air missile जो है कैलाश मानसरोवर के पास में एक लेक में वहाँ पे स्टार्ट कर रही है। तो इसका सही उत्तर है चाइना। और रिसेंटली जो है 2 सितंबर 2020 तक भारत के टोटल 26 राज्य और यूनियन टेरिटरी जो है one nation one ration card scheme में ज्वाइन हो चुकी है। और गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश को नोड मिला है इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी से द्वारा। तो काफी सारे न्यूज हम लोग एक ही साथ यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको याद रखने में भी आसानी हो। फर्स्ट एवर साइकिलिंग समिट ये कौन सा सिटी होस्ट करेगी? तो फर्स्ट एवर साइकिलिंग सिटी ये तीन जो सिटीज में होस्ट किया जाएगा ये है दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु। तो इसका सही उत्तर है ऑल ऑफ द अबव. तो ये साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है ये साइकिलिंग समिट जो है 2021 में इसको होस्ट करेगी। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है साइकिलिंग कल्चर को इंडिया में प्रमोट करना और जो भी प्रोफेशनल साइकिलिस्ट है वो बिगिनर्स को जो है बिगिनर साइकिलिस्ट को यहाँ पे अपनी नॉलेज शेयर कर सकेंगे। कौन सी मिनिस्ट्री ने रिसेंटली 118 चाइनीज ऐप्स को बैन कर दिया है? तो recently ministry of information technology ने electronics and information technology 118 Chinese apps को जो है बैन कर दिया गया है। तो इसमें बोला गया है कि ये चाइनीज ऐप्स जो है इंडिया की सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी, डिफेंस और पब्लिक ऑर्डर के लिए यहाँ पे खतरा हो सकता है। तो यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के 69 ए के तहत यहाँ पे ये ऐप्स को बैन कर दिया गया है। तो काफी सारे पॉपुलर ऐप्स थे जैसे कि पबजी, इसको भी बैन कर दिया। अभी पबजी का एक ऑल्टरनेटिव भी इंडिया ने खोज निकाला है जिसको अक्टूबर में लॉन्च किया जाएगा, इसको नाम रखा गया है फौजी। पबजी का ऑल्टरनेटिव है यहाँ पे, पबजी अभी इंडिया में बैंड है। और फौजी इसको जो है अक्षय कुमार के मेंटोरशिप ने जो है इसको स्टार्ट किए गए हैं फौजी।
पांग हबसोल फेस्टिवल ये कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया गया है? तो पांग हबसोल ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है सिक्किम में। तो ये सिर्फ सिक्किम में ही सेलिब्रेट किया जाता है, सिक्किम के जो कल्चरल हेरिटेज इंपॉर्टेंस को दिखाने के लिए यहाँ पे। और यहाँ पे सिक्किम जो है इस सेलिब्रेट करती है यहाँ पे जो माउंट कंचनजंगा है उसको यहाँ पे सम्मान देने के लिए। माउंट कंचनजंगा जो है सिक्किम में जो गार्डियन डायट यानी कि मुख्य यहाँ पे पूजा करने वाले इसको माना जाता है सिक्किम में। यूनियन कैबिनेट ने कौन सा मिशन को अप्रूव किया है ताकि गवर्नमेंट ऑफिसर्स और एम्प्लॉइज अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सके? तो यहाँ पे यूनियन कैबिनेट ने जो है national programme for civil service capacity building या फिर मिशन कर्मयोगी को लॉन्च किया है। तो इसका सही उत्तर है mission Karmayogi, very very important. तो यहाँ पे जो एम्प्लॉइज है उनकी यहाँ पे परफॉर्मेंस को ऊपर रखा जाएगा, तो उसको यहाँ पे करने के लिए प्राइम मिनिस्टर एचआर काउंसिल जो है इसकी गठन की गई है। यहाँ पे ये एपेक्स बॉडी के हिसाब से मिशन कर्मयोगी को यहाँ पे कंट्रोल करेगी और इसमें यहाँ पे आई गॉट कर्मयोगी को भी एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म रखा गया है, आई गॉट कर्मयोगी। तो आई गॉट कर्मयोगी का फुल फॉर्म है यहाँ पे government online training, integrated government online training. तो यहाँ पे जो भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, एम्प्लॉइज हैं, उन लोग जो है ऑनलाइन अपने नॉलेज जो यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो पिछ नेक्स्ट पांच साल के लिए यहाँ पे 510 करोड़ रुपीस जो है यहाँ पे इन्वेस्ट किए जाएंगे। Jammu and Kashmir official language bill 2020 के हिसाब से कौन से तीन लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज जो है डिक्लेयर किया गया है? तो ये इंफॉर्मेशन जो प्रोवाइड किया था यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर ने, तो इसके हिसाब से जो है कश्मीरी, डोगरी और हिंदी तीनों को ही ऑफिशियल लैंग्वेज जम्मू कश्मीर का घोषित कर दिया गया है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑल ऑफ the above. तो इससे पहले जम्मू कश्मीर में उर्दू और इंग्लिश ही जो है ऑफिशियल लैंग्वेज हुआ करती थी। अभी जम्मू कश्मीर में पांच ऑफिशियल लैंग्वेज हो गई, कश्मीरी, डोगरी, हिंदी और उर्दू, इंग्लिश तो पहले से ही है। और रिसेंटली डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर्स ने स्वच्छता पखवाड़ा जो है एक से लेकर 15 सितंबर 2020 तक स्टार्ट किया है। इंडिया ने एक एमओयू साइन किया है कौन सी कंट्री के साथ in the field of geology and mineral resources के साथ। तो ये एमओयू इंडिया ने साइन किया है फिनलैंड के साथ, फिनलैंड के साथ। तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे इस एमओयू के लिए जो है अप्रूवल दिया गया है और इसमें जो है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंदर आती है उसने एमओयू साइन किया है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ फिनलैंड जो ministry of employment and economy के अंदर आती है फिनलैंड के। और रिसेंटली यूनियन कैबिनेट ने एमओयू साइन किया है जापान के साथ ताकि गुड क्वालिटी ऑफ टेक्सटाइल जो है इसके बारे में जो डिटेल्स शेयर किया जा सके इंडिया और जापान के बीच में।
कौन सी देश ने यहाँ पे एक प्लानिंग किया है कि शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन 2020 के जो council of heads of the government उनके समिट को आयोजित किया जा सके। तो council of heads of the government के शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के 2020 का समिट आयोजित करेगी इंडिया। तो ये नवंबर 30 से जो है 2020 से इसको जो है आयोजित किया जाएगा भारत में और इसमें ट्रेड इकोनॉमिक एजेंडा अलग अलग इन्फ्लुएंशियल ग्रुप के हिसाब से मेन फोकस किए जाएँगे। तो शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसकी शुरुआत हुई थी 2001 में। इसका जो हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में। आठ इसमें मेंबर स्टेट्स है, China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Pakistan, Tajikistan और उज्बेकिस्तान। तो ज्यादातर जो मिडिल एशियन कंट्रीज ही यहाँ पे मौजूद है। रेलवे बोर्ड के पहले चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन बने हैं? तो रेलवे बोर्ड के अभी जो पहले प्रेसिडेंट जो चेयरमैन हुआ करते थे उनको ही जो है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया गया है, जो है विनोद कुमार यादव। तो यहाँ पे अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि रेलवे को जो है ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर प्रदान की जाएगी, तो उसमें सीईओ होंगे। तो चेयरमैन को जो है सीईओ बनाया गया है और काफी सारे अपॉइंटमेंट भी हुए हैं, जैसे कि अभिक सरकार को प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के चेयरमैन बनाया गया है और मुस्तफा अबीद मुस्तफा अबीद को जो है लेबानन के नए प्राइम मिनिस्टर चुना गया है, मुस्तफा अबीद। और लेबानन में कुछ दिन पहले जो बेरूत में लेबानन की राजधानी थी, वहाँ पे एमोनियम नाइट्रेट की एक विस्फोटन हुई थी, वहाँ पे काफी लोगों की यहाँ पे मौत हुई थी और बहुत ही बड़ी विस्फोटन हुई थी लेबानन का कैपिटल बेरूत में। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में इंडिया की रैंकिंग क्या है? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में देखा जाता है कि दुनिया की अलग-अलग कंट्रीज यहाँ पे इनोवेशन के लिए कितने आगे बढ़ती आ रही है, अलग-अलग जो छोटी-छोटी यहाँ पे संस्थाएँ हैं, स्टार्टअप्स है, कितनी आगे बढ़ती आई है, कितनी उभरती आ रही है। तो ये तेरहवां एडिशन था ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, जिसको जॉइंटली रिलीज किया है world intellectual property organisation, Cornell university और इनसीड बिजनेस स्कूल ने मिलके, जिसमें भारत की रैंकिंग है 48। तो इसका मेन थीम जो था हु विल फाइनेंस इनोवेशन, तो इसमें रैंकिंग वन जो है स्विट्जरलैंड था, रैंकिंग टू स्वीडन और तीसरे रैंकिंग पे यूएस, जिसमें भारत की रैंकिंग है 48। देखिए यहाँ पे कभी-कभी जो भी इंटरनेशनल इंडेक्सेस मिल जाए आपको, या फिर जो स्टेट के जो नीति आयोग जो है स्टेट के बीच में इंडेक्सेस रिलीज करती है, उसको आप एक अलग से बुक में लिख के रखिएगा डिटेल्स, यहाँ पे कौन से कौन से फैक्टर्स होती है, टॉप रैंकिंग किसने हासिल की, इंडिया की प्रीवियस रैंकिंग कैसी है, सब कुछ लिखते रहिए और उसको अपडेट करते रहना भी बहुत जरूरी है और उसको टाइम टू टाइम चेक करते रहिएगा। एग्जाम्स में ऐसे एक या दो क्वेश्चन आएँगे ही आएँगे जरूर, तो इसके लिए आपको प्रिपेयर रहनी चाहिए।
तो ये था हमारा पूरे हफ़्ते का जो Current Affairs, जो पूरे हफ़्ते का Current Affairs को हम लोगों ने डिस्कस किया। अगर आप नंबर्स काउंट करेंगे तो 30 नंबर्स ऑफ क्वेश्चन काउंट होंगे आपके, लेकिन इसमें टोटल 45 क्वेश्चंस ऐड किए हैं जो सेम कैटेगरीज में से आते हैं, और डिटेल्स में अगर काउंट करेंगे तो 320 से भी ज्यादा इंफॉर्मेशन यहाँ पे डिस्कस किए गए हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अभी तक के सप्ताह के जितने भी वीडियोस डिस्कस किए हैं प्लेलिस्ट बना के मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो का जो पीडीएफ है आपको हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, वहाँ से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा इसको प्लीज Like कीजिए, इसको Subscribe कीजिए और इसको Share कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोगों का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Enjoy your Sunday, take care, thank you and जय हिंद।